uee universalisation of elementary education, प्रारंभिक शिक्षा का सार्वभौमिकरण। तो एलिमेंट्री एजुकेशन का मतलब होता है फर्स्ट क्लास से एट क्लास तक की जो एजुकेशन होती है उसको एलिमेंट्री एजुकेशन या प्रारंभिक शिक्षा कहते हैं। अगर हम यूनिवर्सलाइजेशन ऑफ Elementary Education की बात करें तो इसका मतलब है कि भारत में रहने वाले सभी बच्चों को एलिमेंट्री एजुकेशन प्रोवाइड करना, सभी को एलिमेंट्री एजुकेशन देना, सभी की प्राथमिक जो प्रारंभिक जो शिक्षा है उसको पूरी करना। तो आज के इस वीडियो में जो हम बात करने वाले हैं programme and schemes of uee कि ऐसे कौन-कौन से प्रोग्राम और स्कीम्स गवर्नमेंट लेके आई जिसके द्वारा भारत में रहने वाले सभी बच्चों को एलिमेंट्री एजुकेशन प्रोवाइड की जा सके, सभी तक एजुकेशन पहुंचाई जा सके। तो ऐसी कौन-कौन से प्रोग्राम और स्कीम गवर्नमेंट लेके आई, तो हम उसकी बात इस वीडियो में करेंगे। तो सबसे पहले अगर हम बात करें uee की, यूनिवर्सलाइजेशन ऑफ Elementary Education, तो जैसा मैंने आपको बताया कि एलिमेंट्री एजुकेशन फर्स्ट से लेकर एट क्लास तक की एजुकेशन है और यूनिवर्सलाइजेशन मतलब भारत में रहने वाले सभी बच्चों को, 6 से 14 साल के सभी बच्चों को ये एलिमेंट्री एजुकेशन प्रोवाइड करना, तो इसे ही हम कहते हैं यूनिवर्सलाइजेशन ऑफ Elementary Education. तो अब हम बात करते हैं कि सभी बच्चों को एलिमेंट्री एजुकेशन प्रोवाइड करने के लिए, अ, गवर्नमेंट ऐसे कौन-कौन से प्रोग्राम एंड स्कीम लेके आई। तो सबसे पहले हम देखते हैं ऐसे कौन-कौन से प्रोग्राम एंड स्कीम थे, फिर एक-एक करके हम बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे आर्टिकल 45 की, उसके बाद हम ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड की बात करेंगे, फिर हम बात करेंगे नेशनल लिटरेसी मिशन, उसके बाद हम बात करेंगे dpep, अ, जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम की, उसके बाद हम middaymealscheme की बात करेंगे, फिर हम जानेंगे सर्व शिक्षा अभियान के बारे में, फिर हम आर्टिकल 21 ए राइट टू एजुकेशन की बात करेंगे, फिर साक्षर भारत और लास्ट में हम राइट टू एजुकेशन एक्ट की बात करेंगे। तो सबसे पहले अगर हम आर्टिकल 45 की बात करते हैं, अनुच्छेद 45 की बात करते हैं, तो 15 अगस्त 1947 में हमें फ्रीडम मिली और उसके बाद हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो था 26 जनवरी 1950 को इम्प्लीमेंट हुआ, लागू हुआ। और जब हमें आज़ादी मिली तो उस टाइम जो यहाँ पे नियम कानून थे सब अंग्रेजों के बनाए थे। तो ऐसे में हमें अपने नियम कानून, अ, की जरूरत थी, तो भारत का संविधान बनना शुरू हुआ। और जब हमारा संविधान कॉन्स्टिट्यूशन बनना शुरू हुआ तो वहाँ पे एक आर्टिकल था, आर्टिकल 45। तो आर्टिकल 45 में फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन का प्रोविजन किया गया। इसमें कहा गया कि जिस दिन हमारा कॉन्स्टिट्यूशन संविधान बनकर तैयार हो जाएगा, लागू हो जाएगा, उस दिन से अगले 10 सालों के अंदर विद इन 10 इयर्स सभी बच्चों को, जो 6 से लेकर 14 इयर्स के ग्रुप के सभी बच्चों को एलिमेंट्री एजुकेशन प्रोवाइड करना है, फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन सभी को देना है।
तो आर्टिकल 45 में ये बात की गई थी। और उसके बाद हम बात करें 1987 में ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड आया। तो ब्लैक बोर्ड का मतलब क्लासरूम में जो ब्लैक बोर्ड है उससे नहीं है, यहाँ पे ब्लैक बोर्ड का मतलब है स्कूल इंफ्रास्ट्रक्चर से है कि स्कूल इंफ्रास्ट्रक्चर, जो स्कूल की बिल्डिंग है, जो फैसिलिटीज है, बिल्डिंग हर स्कूल में एक कम से कम दो क्लासरूम बनाए जाए और जो भी टीचिंग लर्निंग मटीरियल है, जो फैसिलिटीज है उस स्कूल को प्रोवाइड की जाए। तो अगर हम इस प्रोग्राम की बात करें तो 1986 की जो पॉलिसी थी उसके, उसकी सिफारिशों के अनुसार ही 1987 में इस प्रोग्राम को लाया गया। और इसमें क्या-क्या बातें की गई, इसका जो सबसे महत्वपूर्ण उद्देश्य था कि जो प्राथमिक, मतलब इसमें जो काम किया गया बेसिकली प्राइमरी एजुकेशन पर, प्राथमिक शिक्षा पर, तो इसका मेन जो फोकस था प्राथमिक शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार करना, क्वालिटी जो है उसको बेहतर बनाना, अपव्यय और ठहराव, वेस्टेज एंड स्टेगनेशन। तो वेस्टेज का मतलब है कि कोई बच्चा स्कूल में एडमिशन लिया, मान लो फर्स्ट क्लास में एडमिशन लिया और आ, अपनी फिफ्थ क्लास कंप्लीट करने से पहले ही वो थर्ड में उसने स्कूल को छोड़ दिया। तो मतलब क्या है, उसने अपनी पढ़ाई कंप्लीट नहीं की, बीच में ही उसने अपनी पढ़ाई को छोड़ दिया। तो मतलब तीन साल के में उस पर जो भी रिसोर्सेज लगाए गए सरकार की तरफ से वो वेस्ट गए, तो उसको वेस्टेज कहते हैं। और स्टेगनेशन का मतलब है कि बच्चा एक ही क्लास में बार बार रिपीट कर रहा है, मान लो थर्ड क्लास में तो बार बार थर्ड क्लास में फेल हो जा रहा है, तो इसको कहते हैं स्टेगनेशन, ठहराव, रुकावट। ठीक है, तो वेस्टेज और स्टेगनेशन, अपव्यय और ठहराव, इसको कम करना और सभी बच्चों को, खास तौर पर लड़कियों को प्राथमिक शिक्षा की ओर आकर्षित करना ताकि सभी को शिक्षा प्रदान की जा सके। ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड की अगर बात करें तो इस योजना में जो मुख्य रूप से ये कहा गया कि हर प्राइमरी स्कूल में कम से कम दो क्लासरूम होने चाहिए, एक बरामदा होना चाहिए, लड़के लड़कियों के लिए अलग-अलग टॉयलेट होने चाहिए और कम से कम जो टीचर होने चाहिए 50% जो टीचर हो महिला टीचर, फीमेल टीचर होनी चाहिए। उसके बाद हम बात करते हैं 1988 में नेशनल लिटरेसी मिशन आया, तो इसका क्या टारगेट था कि 2007, अ, 2007 तक जो इंडिया की जो लिटरेसी रेट है, साक्षरता दर है, उसको 75% तक लाना था। एक इसका एक गोल था नेशनल लिटरेसी मिशन का। उसके बाद फिर हम बात करते हैं dpep की, डिस्ट्रिक्ट प्राइमरी एजुकेशन प्रोग्राम, जो 1994 में आया था। और ये जो प्रोग्राम था ये सेंटर गवर्नमेंट का एक प्रोग्राम था जिसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या था कि Universalization of primary education. Primary की अगर हम बात करें तो मतलब फिफ्थ क्लास तक की जो एजुकेशन है कि एटलीस्ट सभी तक जो प्राइमरी एजुकेशन है उसको पहुंचाना। तो इस प्रोग्राम पे जितना भी खर्च आना था उसका 85% सेंट्रल गवर्नमेंट उठाती और 15% जो था वो जो राज्य सरकार है, जो स्टेट गवर्नमेंट है, उसको खर्च करना था। तो ये जो प्रोग्राम था ये डिस्ट्रिक्ट लेवल पे चलाया गया ताकि डिस्ट्रिक्ट लेवल की जो एजुकेशन है, एक डिस्ट्रिक्ट में जितने भी ब्लॉक हैं, विलेज हैं, सभी की जो एजुकेशन है एक बेहतर एजुकेशन दी जा सके, एक फैसिलिटी सबको प्रोवाइड की जा सके।
फिर हम बात करते हैं मिड डे मील स्कीम, एक बहुत ही फेमस आप इसको स्कीम कह सकते हैं कि खाने के माध्यम से, भोजन के माध्यम से बच्चों को स्कूल की तरफ अट्रैक्ट किया गया। जैसा आप सबको पता है कि आ, हमारा जो देश है यहाँ पे 50 परसेंट से ज़्यादा पॉपुलेशन जो है वो गरीबी रेखा से नीचे है। तो सबसे पहले कहते हैं ना कि भूखे पेट ना भजन गोपाला, कि अगर आपका पेट खाली हो तो आप सब आपका जो ऑब्जेक्टिव होता है पेट भरना, शिक्षा सब कुछ बात की बात होती है, सबसे पहले पेट भरना चाहिए। तो गरीबी के कारण जो है जो पेरेंट्स हैं वो क्या करते हैं कि बच्चों को भी स्कूल नहीं भेजते, बच्चों को भी बचपन में काम धंधे पे लगा देते हैं। तो मिड डे मील स्कीम के थ्रू क्या हुआ कि बच्चों को खाने के माध्यम से स्कूल की तरफ अट्रैक्ट किया गया। कम से कम एक एक गरीब फैमिली की देखें तो उनको एक टाइम का खाना भी बहुत मुश्किल से मिलता है। ऐसे में जब उनके पेरेंट्स को पता चला मतलब चला कि स्कूल में एक टाइम का अच्छा अच्छा खाना बच्चों को मिलेगा, तो खाने के लालच से वो अपने बच्चों को स्कूल भेजने लगे। अब बच्चा स्कूल जाएगा तो जरूरी थोड़ा ना कि ये तो है नहीं कि बस खाएगा ही, स्कूल जाएगा तो उसकी एक्टिविटी में पार्टिसिपेट करना पड़ेगा, पढ़ना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा। तो खाने के माध्यम से बच्चों को स्कूल की तरफ अट्रैक्ट किया गया। तो इस प्रोग्राम के थ्रू क्या-क्या चीज़ें अचीव की गई, तो क्या-क्या इसका रिजल्ट देखने को मिला कि प्राथमिक कक्षाओं में विद्यार्थियों के नामांकन में वृद्धि हुई, उनका जो एनरोलमेंट है बढ़ा। और दूसरी चीज़ क्या थी, help to retain the student in the school, की विद्यार्थियों को विद्यालय में रोकने में सहायता मिली कि बच्चे पहले स्कूल छोड़ के भाग जाते थे लेकिन अब रुके रहते थे कि चलो यार लंच होगा, हमें खाना मिलेगा। इसके अलावा विद्यार्थियों की विद्यालय छोड़ने की प्रवृत्ति कम हुई, decrease tendency to leave the school, क्योंकि घर से अच्छा खाना जब स्कूल में उनको मिल रहा है तो कहीं ना कहीं बच्चा क्या करेगा, नहीं स्कूल में मुझे रहना है क्योंकि मुझे अच्छा खाना मिलेगा, तो बच्चा खाने के बहाने स्कूल रहने लगा। विद्यार्थियों को पौष्टिक आहार, अच्छा खाना मिला और children started attracting toward school, की विद्यालयों के मन, विद्यार्थियों के मन में स्कूल के प्रति आकर्षण पैदा हुआ। फिर हम बात करते हैं 2001 में आए सर्व शिक्षा अभियान के बारे में। तो नाम से पता चला है सबके लिए शिक्षा। तो Sarva Shiksha Abhiyan was an effort by the government of India to achieve the goal of universalization of elementary education by 2010। तो 2001 में प्रोग्राम आया और इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव क्या था कि 2003 तक सभी बच्चों को, सिक्स ईयर के सभी बच्चों को फर्स्ट क्लास में एडमिशन देना, 2007 तक उनकी फिफ्थ क्लास कंप्लीट करना और 2010 तक उनकी एलिमेंट्री एजुकेशन मतलब एट क्लास जो है उनकी पूरी करवाना। तो इसका एक ऑब्जेक्टिव था कि 2010 तक सभी बच्चों को एलिमेंट्री एजुकेशन देना।
This program supports state in the uh, state uh, states in the construction, development and strengthening of primary and upper primary schooling. तो प्राइमरी का मतलब फर्स्ट टू फिफ्थ और अपर प्राइमरी का मतलब है six to eight. Facilities across the country so that quality education can be provided to all children in the age group of six से लेकर 14। तो मतलब पूरे देश में जो फर्स्ट क्लास से लेकर एट क्लास तक की जो शिक्षा है, जो सुविधाएं हैं, उसको और बेहतर बनाना, ताकि सिक्स से लेकर फोर्टीन इयर्स के जो बच्चे हैं उनको एक क्वालिटी एजुकेशन दी जा सके। तो इसमें क्या-क्या चीज़ें की गई कि जहां स्कूल नहीं थे वहां पे स्कूल बनाए गए, और जहां से पहले स्कूल, जहां पे पहले से स्कूल थे वहां की क्लासरूम बढ़ाई गई या उस स्कूल की मरम्मत की गई, उसका रिनोवेशन किया गया। इसके अलावा under this programme the infrastructure of school, चाहे additional classes, toilet, electricity, drinking water, ये सारी चीज़ें जो है इम्प्रूव की गई। आप बहुत दिल्ली में अगर रहते हो तो यहाँ पे जितने भी एमसीडी स्कूल आप देखोगे, आज जो बिल्डिंग है 2001 से पहले, सर्व शिक्षा अभियान से पहले सबके ऊपर टीन की चद्दरें होती थी। सर्व शिक्षा अभियान के बाद ही उससे जो फंड मिला तो इनकी स्कूल की बिल्डिंग बनाई गई। और सिर्फ दिल्ली का ही नहीं, पूरे देश भर के जो प्राइमरी स्कूल आपको देखोगे, आज अगर वहाँ पे बिल्डिंग है तो किसकी बदौलत है? सर्व शिक्षा अभियान की बदौलत। फिर हम बात करते हैं आर्टिकल 21 ए। तो जैसे मैंने स्टार्टिंग में जो बात की थी आर्टिकल 45 की, तो जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बनना शुरू हुआ तो उस टाइम आर्टिकल 45 में तो था कि जिस दिन हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बनकर तैयार हो जाएगा नेक्स्ट 10 ईयर में सभी को एलिमेंट्री एजुकेशन दे दी जाएगी। लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन बनकर तैयार हो गया तो एक कंट्रोवर्सी हो गई कि जिम्मेदारी किसकी होगी एजुकेशन देने की। स्टेट कहने लगा सेंटर की है, सेंटर कहने लगा स्टेट की है। तो एक कंट्रोवर्सी नाइनटीन सेवेंटी सिक्स तक चली, ठीक है। तो वहां पे फिर एजुकेशन को कॉन्करेंट लिस्ट में डाल के स्टेट और सेंटर दोनों की रिस्पॉन्सिबिलिटी बना दिया गया। लेकिन 2001, 2001 तक इस दिशा में कोई बड़ा प्रोग्राम नहीं आया था। तो 2002 में फिर क्या हुआ, आर्टिकल 45 में जो फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन का जो प्रोविजन था उसको आर्टिकल 45 से हटाकर एक नया आर्टिकल बनाया गया 21 ए। तो 21 ए में फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन का जो प्रोविजन था 2002 में 86 जो अमेंडमेंट हुआ था उसके तहत इसमें शामिल किया गया। फिर आर्टिकल 45 का क्या हुआ, आर्टिकल 45 में फिर ECCE, जिसको हम कहते हैं early childhood care and education, जिसको प्री स्कूल एजुकेशन, आप अलग-अलग प्रोग्राम है, एनटीटी है, ठीक है। तो उसमें आर्टिकल 45 में प्रोविजन किया गया कि स्टेट गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि 3 से लेकर 6 ईयर के जो बच्चे हैं उनको प्री जो स्कूल एजुकेशन है उसकी, उसके संबंध में जो व्यवस्था है वो कौन करे, स्टेट गवर्नमेंट करे। और 2002 से एक नया आर्टिकल आया 21 ए, जिसमें कहा गया, जिसमें एजुकेशन को हमारा फंडामेंटल राइट बना दिया गया।
तो आर्टिकल 21 ए 2002 में आया और 2002 में 86 अमेंडमेंट के तहत जो फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन का जो प्रोविज़न था आर्टिकल 21 में जोड़ दिया गया और एजुकेशन को हमारा फंडामेंटल राइट बना दिया गया, जिसमें क्या कहा गया, सिक्स से लेकर फोर्टीन इयर्स की के जो एज ग्रुप है सभी बच्चों को एलिमेंट्री एजुकेशन प्रोवाइड की जाए, क्योंकि एजुकेशन फंडामेंटल राइट हो चुका था। उसके बाद हम बात करते हैं साक्षर भारत 2009। तो ये प्रोग्राम कब शुरू हुआ? 2009 में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं 1988 में नेशनल लिटरेसी मिशन आया, तो उसी का अपडेटेड वर्जन जो था साक्षर भारत था। तो नेशनल लिटरेसी मिशन का जो टारगेट था 2007 तक जो लिटरेसी रेट है कितना करना, 75% लाना, ठीक है। और फिर 2009 में साक्षर भारत आया, तो इसका जो टारगेट क्या था कि 2012 तक हमारा जो लिटरेसी रेट है कितना होना चाहिए, 80% तक लाना था। तो 2001 की जो जनगणना थी जो उसमें हमारा जो लिटरेसी रेट है कितना हो चुका था, 74 प्रतिशत जो है परसेंट जो है हमारा लिटरेसी लिटरेसी रेट हो चुका था। तो जो ये साक्षर भारत अभियान 2009 में आया, इसका टारगेट था कि 2012 तक हमारा जो लिटरेसी रेट है 80 परसेंट तक हो जाना चाहिए। और इसके अलावा reduce the gap between literacy among women and man, कि महिलाओं और पुरुष के बीच जो साक्षरता का जो अंतर है उसको कम करना। फिर reduce the inequality of literacy rate at the urban and rural level, कि शहरी और ग्रामीण क्षेत्र में जो साक्षरता की दर में असमानता है कि शहरी क्षेत्र में ज़्यादा है ग्रामीण क्षेत्र में कम है, तो इसको भी कम करना। तो इस साक्षर भारत जो आया 2009 में उसके एक ऑब्जेक्टिव थे। फिर हम बात करते हैं राइट टू एजुकेशन एक्ट 2002 में एजुकेशन हमारा फंडामेंटल राइट बना और 2009 में एक कानून बन गया कि अब एजुकेशन जो है बच्चों का राइट के साथ साथ एक कानून भी हो गया राइट टू एजुकेशन। तो सभी को एजुकेशन प्रोवाइड करना इस सरकार की ज़िम्मेदारी है कानूनन। अगर कोई सिक्स से लेकर फोर्टीन ईयर्स का जो एज ग्रुप है अगर बच्चों को स्कूल नहीं भेजता तो उसके खिलाफ एक्शन भी लिया जाएगा, चाहे पेरेंट्स क्यों ना हो। तो इसमें बहुत सारे प्रोविज़न किए गए राइट टू एजुकेशन एक्ट में कि हर एक किलोमीटर के डिस्टेंस पे एक प्राइमरी स्कूल ओपन होगा। और इसके अलावा बच्चों से किसी तरह की ई डब्ल्यू एस के जो 25 परसेंट सीट हैं, प्राइवेट स्कूल को लाइसेंस तभी मिलेगा, परमिशन तभी मिलेगा जब वो 25 परसेंट गरीब बच्चों को अपने वहाँ पे एडमिशन देगा। जो टीचर हैं वो स्कूल के बाद जो प्राइवेट ट्यूशन्स जो हैं वो नहीं पढ़ा सकते। और अगर बच्चों के पास जो आ, उनके डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ नहीं है तब भी स्कूल को एडमिशन देना पड़ेगा। इस तरह से तमाम जो प्रोविजंस थे हमें राइट टू एजुकेशन एक्ट 2009 में मिलते हैं।
फिर हम बात करते हैं आ, हम एलिमेंट्री एजुकेशन की बात कर रहे हैं यूई की बात कर रहे हैं तो प्रारंभिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण की इसकी आवश्यकता और महत्व क्या है इसको भी हम जान लेते हैं। बच्चों की जन्मजात शक्तियों के विकास के लिए कि हर बच्चे में टैलेंट होता है लेकिन टैलेंट को बाहर कब निकाला जा सकता है जब उसको अच्छी अपॉर्चुनिटी मिले अच्छी एजुकेशन मिले। इसलिए जो Universalization है Elementary Education सभी तक Elementary Education पहुंचना जरूरी है। उसके बाद समाज की प्रगति में योगदान contribution to the progress of society. हम सोसाइटी के प्रोग्रेस में तभी योगदान दे सकते हैं ना कि जब ह्यूमन को ह्यूमन रिसोर्स बनाया जाए, मानव को एजुकेशन देकर मानव संसाधन बनाया जाए, तो उसके लिए एजुकेशन बहुत जरूरी है। तो इसलिए भी सोशल डेवलपमेंट के लिए, नेशनल डेवलपमेंट के लिए, राष्ट्र जो बनता है, देश जो बनता है, उनके लोगों से बनता है। लोग पढ़े लिखे होंगे तो देश आगे बढ़ेगा और लोग अनपढ़ होंगे तो देश पीछे जाएगा। दुनिया भर में जो विकसित देश हैं और जो गरीब देश हैं, दोनों की यही पहचान है वहाँ की शिक्षा। जहाँ की शिक्षा अच्छी है वो देश अच्छे स्टेटस में है, जहाँ की खराब है वो देश आज भी गरीब है। अधिकारों एवं कर्तव्यों के ज्ञान के लिए एजुकेशन सिर्फ जॉब ही नहीं देता बल्कि आपको अवेयर भी करता है आपके राइट्स के बारे में, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में। माध्यमिक शिक्षा की तैयारी कि अगर Elementary Education मिलेगी तभी तो बच्चा सेकेंडरी एजुकेशन की तरफ जाएगा। दैनिक जीवन की आवश्यकताओं की पूर्ति, अगर हम लाइफ में, हम सोशल लाइफ जब हम जीते हैं तो दैनिक जीवन में, चाहे मैथ्स की बात करें चाहे लैंग्वेज की बात करें, हमारे दैनिक जीवन में काम आते हैं, तो उसके लिए भी। निरक्षरों को साक्षर बनाने में सहायक, help to make illiterate literate, कि शिक्षा के माध्यम से ही जो अशिक्षित है उनको शिक्षित किया जा सकता है, बेसिक नॉलेज दी जा सकती है। अब हम बात करते हैं प्रारंभिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण में क्या-क्या समस्याएं हैं। तो सबसे पहले राजनीतिक कठिनाइयाँ। अगर हमारी राजनीति, पॉलिटिकल जो डिफिकल्टीज है, जो सत्ता है, जो शासन में जो लोग हैं, जो सरकार है, जो राजनीतिक दल हैं, अगर ये अच्छे हैं, अपना काम ईमानदारी से करेंगे तो लोगों के लिए बेहतर करेंगे, लोगों को बेहतर एजुकेशन मिलेगी। लेकिन अगर ये करप्ट हैं, अपना काम अच्छे से नहीं करेंगे तो कहीं ना कहीं लोगों को प्रॉब्लम होगी, बच्चों को अच्छी एजुकेशन नहीं मिलेगी। सामाजिक कठिनाइयाँ, सोशल डिफिकल्टी, चाहे हम जात पात की बात करें, हम धर्म की बात करें, अगर इसको एक पॉजिटिव वे में लें तो अच्छा है, लेकिन अगर नेगेटिव वे में लें तो इसके बेस पर डिस्क्रिमिनेशन, असमानताएं होने लगती हैं। तो ये भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, चाहे इसमें हम चाइल्ड मैरिज की बात करें। भौगोलिक कठिनाइयाँ, ज्योग्राफिक ज्योग्राफिकल डिफिकल्टीज। भारत एक बहुत बड़ा देश है, एक साइड समंदर है, एक साइड पहाड़ है, एक साइड रेगिस्तान है, एक साइड जंगल है। ऐसे में कोने कोने में, जंगलों में, पहाड़ों में, रेगिस्तान में, ऐसे हर जगह जो स्कूल की फैसिलिटीज प्रोवाइड करना बहुत ही मुश्किल है, तो एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। आर्थिक कठिनाइयाँ, इकोनॉमिक डिफिकल्टीज, गरीबी। गरीबी के कारण इंसान की जो पहली जो आवश्यकता उसका रोटी कपड़ा मकान है। एजुकेशन तो बात की है, पेट भरा रहेगा तभी तो बच्चा स्कूल जाएगा।
भाषा संबंधी कठिनाइयाँ अक्सर हम देखते हैं बच्चों की घर की भाषा अलग होती है, सोसाइटी की अलग होती है, स्कूल में जाते हैं तो वहाँ की अलग भाषा होती है। तो ऐसे में बच्चा जब स्कूल पहुँचता है तो एक नई भाषा मिलती है, तो सीखेगा तब भी तो उसको लिए पहली चुनौती क्या होती है कि पहले उस भाषा को सीखेंगे, फिर आगे सब्जेक्ट के बारे में पता चलेगा। तो कई बार बच्चा भाषा के इस चक्कर में ही पढ़ के दम तोड़ देता है और स्कूल उसको जाना अच्छा नहीं लगता। तो लैंग्वेज डिफिकल्टीज भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। इसके अलावा अध्यापकों की समस्या, टीचर्स कम है स्कूल में, बच्चों के हिसाब से देखें तो टीचर्स नहीं है। तो अगर टीचर्स नहीं है तो क्लास में स्कूल में क्या होगा, इनडिसिप्लिन ज़्यादा होगा। तो बच्चा सोचेगा यार स्कूल में मारपीट हो रही है, टीचर है नहीं, पढ़ाई हो नहीं रही, तो इसलिए बच्चा स्कूल जाना छोड़ देता है। विद्यालयों की समस्या एक और प्रॉब्लम की हर जगह स्कूल नहीं है। स्कूल होगा तभी तो बच्चे जाएंगे, स्कूल नहीं होगा तो कैसे स्कूल जाएंगे। पाठ्यक्रम की समस्या, प्रॉब्लम करिकुलम की बात करते हैं तो बहुत बार ये भी है कि करिकुलम में अगर बच्चा करिकुलम को अपनी लाइफ से रिलेट नहीं कर पाता, सब्जेक्ट जो है बच्चों की एज के अकॉर्डिंग कंटेंट नहीं है, तो कहीं ना कहीं वो उबाऊ लगता है, बच्चे का पढ़ने का मन नहीं करता। सहयोग का अभाव, लैक ऑफ कोऑपरेशन, स्कूल है, टीचर हैं, अगर बच्चों का सपोर्ट नहीं करते, कोऑपरेट नहीं करते, तो ये भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। और काल्पनिक नामांकन की फेक जो एनरोलमेंट है कि बच्चे स्कूल में नहीं हैं तब भी उनका फेक एडमिशन कर दिया जाता है। मान लो स्कूल में दिखाया गया है कि 500 बच्चे हैं लेकिन एक्चुअल में 100 बच्चे हैं। एक क्लास में बता रहे हैं कि 70 बच्चे हैं लेकिन डेली आते 40 बच्चे हैं, मतलब 30 स्टूडेंट हैं जो छोड़ चुके हैं स्कूल, उनके भी अभी फेक एडमिशन जो है उनका नाम है। तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। तो आज की इस वीडियो में हमने बात की Universalization of Elementary Education के लिए गवर्नमेंट की तरफ से क्या-क्या प्रोग्राम एंड स्कीम थी, इसके अलावा इसकी क्या इंपॉर्टेंस है और क्या-क्या बैरियर्स हैं, उसकी हमने बात की। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। आप सबका बहुत-बहुत धन्यवाद।